Hey everyone, आज हम देखेंगे ओपियम मेडिसीन को एलेंस की नोट से, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ओपियम या पॉपी इसको कॉमन नेम है, अफीम जिसको हम हिंदी में बोलते हैं, पैबेवरसी इसकी फैमिली है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, एलेंस से कंस्टिटूशन्स, अाप्टेतफ़े तो चिल्डरंस, और ओल्ड पीपल, तो बच्चों में और ओल्ड एज के परसंस में डिसीज आफ फास्ट और सेकंड चाइलधुटूड ठीक है, तो जो फास्ट चाइलधूड हम इसको जो रियल चाइलधूड उसको बोलते हैं, और सेकंड तो पूरी बोडी के सी है, लाक्स हो गई है, रिलैक्स हो गई है और परसन के light years है और बोडी में अभी कोई response नहीं मिल रहा है ठीक़्े, बोडी इतनी ज़्यादा लाक्स है तो वांट अफ बोडी irritability, ठीक है, रोडी को excite करने के लिए कुछ irritations चाहिए, कुछ stimulus चाहिए, that's why want of bodily irritability अब हम opium के देखेंगे, mentals mental general's में, delirium के बारे में, तो जो opium का delirium होता है, constantly talk हमेशा बात करता रहेगा, आई केसी रहेगी, wide open है, ठीक है, यह इसका keynote है, wide open रहती है face red रहता है, puffed face मिलेगा, unconscious भी हो सकता है eye glassy color की होगी और harp close रहती है, delirium के state में, face pale होगा या फिर red होगा, अगर pale होगा, तो deep coma preceded by stupor होगा उसमें, thinking she is not at home this is continuously in her mind, ठीक है, उसको ऐसा लगता है कि वो घर पे नहीं है, ऐसा बार-बार mind में एक ही थोड़ चलता है कि वो घर पे नहीं है delirium के street में bryonia में भी home sickness देखने को मिलती है, peaking up bad clothes during sleep, sleep के टाइम पे जितने भी clothes है, bad sheet है bad clothes है, उनको पकड़ेगा while awake in, उठने के बाद bed clothes अगर कोई पकड़ता है तो bella और hyosimus remedies है, delirium की बात करते है, तो delirium tremens है, तो इसमें old emaciated person रहता है, जिसका face bloated मिलेगा, stupor, और जो eyes में burning, hot dry with loud snoring के साथ, हमको delirium tremens की condition देखने को मिलेगी, physical generous की बात करते है, तो want up susceptibility to remedies ठीकिये, susceptibility चाहिए उसको, lake up vital reactions है body में, well chosen remedy अगर कोई impression नहीं दे रही है तो अब opium दे सकते हो, ऐसी condition में, carvo wedge, laurel और valeriana भी remedies है, want up bodily susceptibility के लिए, all complaints, जितनी भी complain होती soper के साथ रहेगी, soper मतलब ऐसी dull drowsy वाली condition, painless, सारी complain painless होगी, complain nothing, कोई भी उसको complain नहीं हो रही है, body में, और want nothing, और कुछ चाहिए भी नहीं, सारे all complaints में, यही हमको symptoms देखने को मिलेंगी, सारे sleep की बात करते हैं, तो heavy stupid with statorious breathing देखने को मिलती है, ठीके सिसक सिसक के सासे लेता है, वो red face, eyes half close मिलेगी, नीन में, blood shot, ठीके, ऐसे से red face रहेगा, उसका, skin covered रहेगी, hot sweat से, और after convulsion, convulsion के बाद भी, उसको hot sweat आएगा, skin covered रहेगी, hot sweat से, sleepy रहेगा, बड़ लेकिन सो नहीं पाएगा, ठीके, sleeplessness है, उसको acuteness of hearing, जब भी नीन नहीं आ रही है, तो acuteness of hearing रहती है, cloak अगर strike कर रही है, कहीं पर घड़ी चल रही है, तो वो भी उसको बहुत दूर से सुनाई देदेगा, cocks crawling at the great distance key for wake, element हमको देखने को मिलेगा, कि insensibility, impartial and complete paralysis हो गया है, origin हुआ है, fright के कारण, तो इसमें एक element है, fright, fright के कारण, अगर कोई भी complaints आ रही है, तो आप लोग opium को सोच सकते हो, ठीक है, अब देखते हैं हम लोग, की bad effect of fear, steel remail, ठीक है, उसको fear तो अभी तक ही है, from charcoal vapour का abuse हुआ है, या फिर bad effects हुआ है, अगर gases inhale कर ली है, या फिर drunk card, ये सारे elements है, अगर cause में आपको इन में से कुछ भी मिलता है, तो आप opium को सोच सकते हो, marasmus के अगर बात करते हैं, तो जो child होगा, उसको skin जो wrinkled रहेगी, looks like a little drink, so a little dried up old man, तीक है, तो जो marasmus है, पूरी body कैसी हो गई, एकदम सूखी हो गई है, बच्चे की और skin सूखा है, बच्चे का constitution इस टाइप का हो जाता है, abrotenum में भी हमको lower extremities में marasmus देखने को मिलता है, अब GIT की बात करते हैं, तो जितने भी digestive organs है, वो सारी inactive हो गई, parastatic motions क्या हो reverse parastasis हो रहा है, ठीक है, अपर parastasis motions होने लग गई, या फिर inaction और parastasis हो गया है, GIT का कोई भी desire नहीं है, stool के लिए, from lead poisoning के कारण, stool hard round black balls में देखने को मिलता है, chelidonium, pumbum और thujya में भी हमको black balls में stool देखने को मिलता है, feces, protuted and reset bag, ठीक है, जो fecus है, थोड़े देल के लिए आएगा, then reset bag हो जागा, यही symptom को silashear thujya में भी constipation के condition में देखने को मिलता है, stool हमको involuntary ही देखने को मिलता है, especially after fright, fright के बाद अगर किसी person को involuntary stool के history है, तो आप लोग opium को सोच सकते, और school का character black और offensive रहेगा, या फिर paralysis हो गया, sphincter का, anal sphincter का, next GIT symptom को हम देखते हैं, opium renders the intestine so sluggies that the most active purgative lose their power, ठीक है, opium क्या करता है, जो अपनी GIT की जो intestine है, उसमें इतनी ज़्यादा sluggishness, इतना ज़्यादा paracis करवा देता है, कि जो most powerful purgatives है, constipation को relieve करने के लिए हम देते हैं, तो वो भी fail हो जाता है, अकोडिंग टू डॉक्टर हैरिंग है, persistence diarrhea होता है person को, those treated with last dose of the drug, ठीक है, ऐसे person है, जिनका constipation last dose of drug से treat किया गया है, उनको persistence diarrhea अब develop हो जाता है, तो ऐसी condition के लिए भी आप opium दे सकते हो, यह डॉक्टर लिपे के according है, urinary symptoms हम देखेंगे, तो urine कैसी रहेगी, retained रहेगी, क्योंकि यह paracis करवा रहा है, bladder का भी, with bladder full retention होगा, उसमें urine का, या तो postpartum हो सकता है, या फिर excess use of tobeco के कारण भी, इसमें हमको bladder में urine retained देखने को मिलेगी, in a nursing children's, after the patient of nurse, in a fever of acute illness, paralysis आप bladder देखने को मिल सकता है, रेक्टम में paralysis वेच्छा होए, वैसे हमको bladder में भी देखने को मिलेगा, तो हमें retained urine देखने को मिलेगा इसमें, अगर हम देखें तो stramonium में भी, we have a suppression, while in opium, the secretion is not diminished, the bladder is full, but fullness is unrecognized, चीक है, stramonium में क्या होता है, urine का formation ही नहीं होता है, क्योंकि वहाँ पे urine suppressed होती है, but opium में urine तो रहती है, bladder का paralysis देखने को मिलता है, next हम देखते है, respiratory system में, तो deep statoris respiration देखने को मिलता है, जब हमने delirium tremors देखा था, तो उसमें statoris respiration के बारे में देखा था, both on inhalation और exhalation के time पे भी, हमको respiratory sounds देखने को मिलेंगे, low sub breathe और falling asleep, जैसे ही सोने जाएगा, तो उसकी जो breathe है, वो भी loss हो जाएगी, उसको breathlessness होने लगेंगी, grandiola और lexis में भी ये symptom है, low sub breathe और falling asleep, nervous system की बात करते हैं, तो nervously हमको सबसे पहले spasm देखते हैं, कि opium में spasm का character क्या होगा, तो जो बच्चे है, ठीक है, from approaching of strangers, जब भी कोई stranger persons आएंगे उनके आसपास, या फिर nursing है, after a fright of mother, ठीक है, तो इन दो conditions में जो बच्चा है, उसको spasm साएंगे, या फिर after anger of mother, मदर के एंगर के बाद भी बच्चे में spasms develop होंगे, chamomilla, nux vomicum में भी हमको ये symptoms देखने को मिलता है, और अगर fright के बाद अगर आ रहा है, तो opium और hyosymus medicine रहेगी, from crying, eye, heart, open और, eye, heart, open हमको इस spasm की condition में देखने को मिलेगी, या फिर up turn भी हो सकती है, scream before or during spasm, spasm के टाइम पे हमको screaming भी देखने को मिलती है, opium के spasm में, epiz और hyalimoros में भी scream है, next symptom है nervous system है, sudden retrosection of acute exanthema resulting in the paralysis of brain inculvals, जो उसको acute exanthema की ये भी condition आई है, बोडी में, वो क्या होगी, रिट्रो सेक्शन हो जाएगी, वो surprise होके उसको paralysis of brain या फिर convulsion में convert कर देगी, यही symptom हमको zinc में भी देखने को मिलता है, fever की बात करते हैं, तो bad feels so hot, ठीक है, हमको opium में जो bad है, वो hot देखने को मिलता है, और जो person उस पे so नहीं पाता है, अगर हमको यही condition, अगर hard bad feel हो रहा है, तो arnica, bryonia और pyrogenum में जो bad है, वो hard feel होता है, इसलिए उसको दिक्कत होती है, और opium में hot bad feel हो रहा है, इसलिए वो उस पे so नहीं पाएगा, more often, इसलिए वो cool places को search करेगा, और must be uncovered, ठीक है, fever के time में वो uncovering रहती है उसको, cover करके नहीं रखता है, modalities देखिएंगे, तो aggravation during sleep होता है, और after sleep, after sleep aggravation हमको आपीस और lecasis में भी देखने को मिलता है, while paspiration के बाद aggravation होता हो opium में, warm से aggravation होता है, और कोई भी stimulants है, उनसे aggravation है, amelioration है cold से, और constant walking से opium में जो complaints रहती है, उसमें हमको amelioration देखने को मिलता है, relation के अगर बात करें तो antidote करती है, किसको antidote करती है, poisoning of doses, strong coffee को, nux vomica की अगर poisoning हो गई है, kali, या फिर constant motion, ठीक है, इसी conditions में आप लोग opium दे सकते हो, when symptom correspond, the potencies may antidote, bad effect on opium drugging, compare कर सकते हैं हम इसको, apis, bella, hyo, stramonium, zincum में, mental delirium की condition में, तो ये थी remedy, opium from allen's keynote materium में दिगा, I hope अपके लिए lecture helpful रहा होगा, thank you for watching,